नमस्कार, आप देख रहे हैं lokseva news. मैं हूं आपके साथ रजत त्रिपाठी। दिव्य और भव्य कुंभ का नज़ारा आप देख रहे हैं। इस भव्य प्रयागराज की धरती पर दिल्ली के राजनेता भी पहुंच रहे हैं। BJP की दिल्ली से सांसद मीनाक्षी लेखी जी भी प्रयागराज की इस पावन धरती पर पहुंची हैं। हम उनसे जानेंगे कि दिव्य और भव्य कुंभ का उनका अनुभव कैसा रहा।
बहुत सुंदर और मन को जो संतोष हुआ, जो खुशी प्राप्त हुई, वो शायद अतुल्य है। और जो व्यवस्था की दृष्टि से सौम्यता को बरकरार किया गया और हर व्यक्ति की सुविधा का ध्यान रखते हुए जो भी प्रबंध किया गया, चाहे वो फ्लोटिंग जेटी है या कपड़े बदलने की व्यवस्था है, वो महिलाओं के लिए ख़ास तौर पे इस तरीके की दिक्कतें होती हैं, शौचालयों की व्यवस्था है, टेंटिंग की व्यवस्था है, बहुत ही सुंदर एक्सपीरियंस रहा।
लोकसभा चुनाव ज़्यादा दूर नहीं है। मैं यहाँ घूम रहा हूँ, लोगों से बातचीत कर रहा हूँ, तो मुझे लगता है इस बार जो दिल्ली का रास्ता है वो उत्तर प्रदेश से नहीं प्रयागराज प्रयागराज से गुजरेगा।
देखिए, मैं तो ये मानती हूँ कि जब मैंने कुंभ को देखा और बहुत सारे देश और विदेश से आए हुए लोगों से मुलाकात हुई और सबने इस व्यवस्था और प्रबंधन को जो है सलाम किया। तो कुंभ की व्यवस्था तो पौराणिक व्यवस्था है, राजा महाराजा भी पहले व्यवस्था करते थे, लेकिन इस बार एक साधु ने व्यवस्था की है।
हाँ, और वो यहाँ
तो जब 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 जो धर्म कर्म को समझते हैं जो लोग और वो उस व्यवस्था में भी जुट जाए तो बहुत मन से प्रयास होता है और वो मन का प्रयास जो है वो चारों तरफ दिखाई दे रहा है।
अच्छा, कल यहाँ उत्तर प्रदेश कैबिनेट की मीटिंग भी होने वाली है, ये इतिहास रचा जा रहा है, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इस बार रास्ता जो है प्रयागराज से होकर गुजरेगा।
जी, उत्तर प्रदेश कैबिनेट की मीटिंग तो मेरा ख्याल सब लोग स्नान भी करेंगे और अपनी आस्था का प्रतीक जो है, हम सब की आस्था का प्रतीक उस पावन धरती पर अगर मीटिंग हो रही है तो कोई जनता के लिए बहुत ही अच्छे निर्णय लिए जाएंगे।
अच्छा, मैं बतौर सांसद नहीं, अगर बतौर दिल्ली वासी आपसे पूछूं कि जब आप दिल्ली से यहाँ आई, आपने गंगा देखा?
मत पूछिए भाई साहब, मत पूछिए। वो क्या कहते हैं, दुखती रग पर हाथ मत रखिए और जख्मों पे नमक मत छिड़किए, क्योंकि गंगा भी देखा हमने और यमुना भी देखी और वो यमुना का क्या हाल दिल्ली में होता है वो भी देखा, और हर रोज़ किस प्रकार के प्रयास किए जाने चाहिए जो नहीं हो रहे हैं वो भी देखा। तो उस सब के असमंजस से जब हम निकलते हैं तो लगता है कि राजनीति तो किसके लिए, और जिस सेवा भाव से राजनीति होनी चाहिए उस सेवा भाव से नहीं करके केवल राजनीति राजनीति के लिए की जाए तो वो किसी काम की नहीं है।
अच्छा, एक बात बताइए, कल यहाँ जो है विपक्षी नेता भी आ रहे हैं, अभी तक राहुल गांधी जी नहीं आए हैं, अब बाकी हिंदू का कार्ड तो हमेशा खेलते हैं, नहीं आएंगे क्या नहाने कुंभ? आपको कुछ जानकारी है?
देखिए, मैं तो सिर्फ यही कह सकती हूँ कि आस्था के बिना कुंभ स्नान करो या आपने देखा था कि जैसे उन्होंने मानेश्वर की यात्रा की थी मान तो सिर्फ 8000 फीट नहीं, उसके बाद जो उन्होंने वहाँ पर जो परिक्रमा की थी वो नीचे से ही परिक्रमा की थी, ऊपर तो वो गए ही नहीं थे।
जी, उनका हेलीकॉप्टर जहाज़ भी 8000 फीट नीचे आया था उसी के बाद। जी। हम्म हम्म हम्म।
तो मुझे लगता है आस्था के साथ वो क्या आ, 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 दिल चंगा तो कटौती में गंगा।
मन चंगा तो कोठा हाँ।
हाँ, तो अगर आपका दिल ठीक है, मन साफ है, तो कुंभ उसका एक भाव हो सकता है।
हम्म।
लेकिन अगर मन में आपके अशांति है और केवल राजनीतिक भावना से आप लोगों को बताने के लिए कुछ आ रहे हैं, तो शायद उसको आ, आ, उसका भाव जो है वही तय करता है।
हम्म।
और कटौती में गंगा तभी बहती है जब आपका मन का जो आ, भाव है वो अच्छा हो।
अच्छा, बी
लेकिन यहाँ ऐसा लगता है कि जिन लोगों को आ, आ, कभी आ, मतलब मेरे को एक्चुअली समझ नहीं आया, इनकी माताजी ईसाई हैं, पिताजी पारसी थे, तो ये ये जिन नहीं जिनेऊधारी हों, कभी भी आदमी जिनेऊ धारण कर सकता है, मगर जिनेऊ धारण मन से किया जाए और आ, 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 माहौल देख के या राज्य प्रांत देखकर, राज्य और प्रांत देखकर उसको जिनेऊ या टोपी ना पहनी जाए।
हम्म। जी। पारसी थे। ये ये जनेऊधारी कैसे हो गए? हाँ। जी। हम्म। मतलब वो अंदर होना चाहिए, कुर्ते के ऊपर नहीं होना चाहिए। एक और सवाल जो है, राम मंदिर का मामला लगातार जो है लटकता चला जा रहा है।
जी जी जी।
योगी आदित्यनाथ जी ने एक बयान दिया, कोर्ट हमें सौंप दे, 24 घंटे से पच्चीसवां नहीं होने देंगे।
देखिए, योगी जी की बात पर मैं कुछ बात नहीं कहना चाहती।
चलिए ठीक है, तो ये दिल्ली से सांसद मीनाक्षी लेखी जी ने कहा कि भाई ऐसा कुंभ शायद उन्होंने पहले कभी नहीं देखा, और उन्होंने आने वाले समय जो चुनाव होने वाले उस पर भी अपनी प्रतिक्रिया रखी। आप देखते रहिए लोकसेवा न्यूज़।